Welcome friends, एक बार फिर आपका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल में। आज हम सॉल्व करेंगे RRB NTPC का एक और पेपर जो कि हुआ था 6 अप्रैल 2016 को Shift 2 में। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं कि आप लोग इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, because हम नए नए वीडियोस एंड आपको स्टडी मटेरियल फ्री में प्रोवाइड करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है सेलफोन संचार साइकिल, तो आपको चौथा वर्ड बताना है इसी से रिलेटेड क्या होगा। तो सेल सेलफोन जो हमारा फ़ोन होता है वो संचार के लिए यूज़ किया जाता है, बात करने के लिए, कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। तो साइकिल है हमारा किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाएगा, परिवहन के लिए। तो हमारा जो नया आंसर हो जाएगा इसका डी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक इक्वेशन दिया हुआ है कुछ इस तरीके से twenty four B six E two A N nine R seventeen. तो आपको इन जो इंडिकेटर हैं, जो मैथमेटिकल ऑपरेटर हैं, इनका मतलब दिया हुआ है। जैसे जैसे गुणा आपको ए से दर्शाता है। ऐसे क्वेश्चन हम कई बार पहले कर चुके हैं। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो ट्वेंटी फोर बी को यहाँ पे लिखा जाता है माइनस माइनस एंड सिक्स ई को यहाँ पे लिखा जाता है आपका अपॉन एंड टू आ जाएगा। ए को यहाँ पे लिखा जाता है आपका इंटू नाइन एंड are को यहाँ पे लिखा जाता है प्लस, तो यहाँ पे सेवनटीन आ जाएगा। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे थ्री आएगा एंड ट्वेंटी सेवन, तो minus three and minus three और ये आ जाएगा आपका फोर्टीन। आपका जो आंसर आएगा ए नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा जब आप इसको सॉल्व करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये पज़ल का क्वेश्चन है। तो पज़ल का क्वेश्चन मैं आप लोगों से बोलता हूँ ये काफ़ी लेंथी हो जाता है इस पज़ल बनाने में, तो आप लोग इसको खुद से सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इसके जितने भी क्वेश्चन हैं आप लोगों को खुद से ये सॉल्व कर लेना है, ठीक है। नहीं बनेगा तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। तो जितने भी पेपर हमने किए हैं सबके पज़ल वाले क्वेश्चन मैं एक साथ डाल दूँगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है, ये क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का है, ठीक है। टाइम एंड वर्क का है, इसमें लिखा हुआ है बी एक काम को फिफ्टी प्रतिशत बीस दिनों में करता है। मतलब जो बी आदमी है वो एक काम को जो फिफ्टी परसेंट है वो बीस दिनों में करता है। तो हंड्रेड परसेंट कितने दिनों में करेगा, वो चालीस दिनों में करेगा, क्योंकि आधा काम बीस दिनों में करता है तो पूरा काम चालीस दिनों में कर लेगा। अब यहाँ पे लिखा हुआ है सी बी के साथ मिलकर बाकी काम को चार दिन में करता है। तो मतलब बाकी काम जो बाकी काम है वो अकेले बी करता तो बीस दिन में करता, ठीक है। एंड वन अपॉन सी का हमें पता नहीं कितने दिन में करेगा वो आधा काम, एंड हमारा जो टोटल काम होता है वो चार दिन में होता है। तो हम वन अपॉन सी भी यहाँ पे निकालेंगे तो ये आ जाएगा हमारा वन अपॉन फाइव। तो मतलब जो बचा हुआ काम है वो कितने दिन में करता है, पाँच दिनों में करता है सी, ठीक है। तो पूरा काम लिखा हुआ है यहाँ पे, पूरा काम कितने दिनों में करेगा, जब आधा काम पाँच दिनों में करता है तो पूरा काम कितने दिनों में करेगा, दस दिनों में करेगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो बी ए नंबर का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खाली स्थान आग बुझा को आ, आग को बुझाता है। तो आग को बुझाता कौन है? ओ टू तो जलने में सहायक होता है, एन ओ टू और ये भी जलते हैं, तो आग को बुझाता कौन है? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है ना। तो इसका आंसर जो है बी नंबर का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्रृंखला में स्थान पर क्या आएगा, तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या आएगा वो बताना है। तो ये एक्चुअली में सीरीज़ का क्वेश्चन है, तो आप यहाँ पे मिलाएंगे, देखो सीरीज़ यहाँ पे ए है सेंटर में, तो ए यहाँ पे है एंड दूसरे नंबर पे बी है, तो ये पहले पे है, तो इसके सीक्वेंस मिलाना है, मतलब अंग्रेजी के जो पहले पांच अक्षर हैं उनका सीक्वेंस यहाँ से याद कर लेना है। एंड यहाँ पे कहाँ पे ख़त्म हो रहा है, ई पे ख़त्म हो रहा है, तो एच ई एफ से यहाँ स्टार्ट हो जा रहा है। ऐसे ही यहाँ पे जे पे ख़त्म हो रहा है, तो यहाँ पे स्टार्ट कैसे होगा, के से होगा, और के कहाँ आएगा, सेंटर में आएगा, के एंड एल आपका यहाँ आ जाए। आप सबसे पहले इसको लिख लो बी डी ए सी ई, है ना। तो अब आप यहाँ पे लिखते जाना है, तो के यहाँ पे आ जाएगा, दूसरे नंबर पे बी, तो के एल एम चाहिए तो एम यहाँ पे, एन कहाँ पे आ जाएगा यहाँ पे, एंड ओ यहाँ पे आ जाएगा। तो ये जो आएगा ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आ रहा है आपका सी नंबर पे, ठीक है ना। तो ये सी नंबर वाला आपका ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक श्रृंखला दी हुई है, सीरीज दी हुई है, इसमें क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या आएगा वो आपको बताना है। तो आप यहाँ पे देखोगे सबसे पहले वन वन दिया है, तो one Q comma one Q comma one square, ठीक है। फिर दिया हुआ है two Q comma two square, फिर दिया हुआ है three Q comma three square, फिर दिया हुआ है four Q comma four square. तो अब आप यहाँ पे देखेंगे वन क्यू तो वन होता है, वन स्क्वायर तो वन होता है, टू क्यू कितना हो जाए एट होता है, टू स्क्वायर फोर होता है, थ्री क्यू कितना होता है ट्वेंटी सेवन, थ्री स्क्वायर होता है नाइन, एंड फोर क्यू कितना हो जाएगा, फोर क्यू आया, फोर क्यू के स्थान पे आएगा सिक्सटी फोर। तो आपका सी नंबर का ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। एंड इसके बाद फोर स्क्वायर आपका दिया हुआ है। तो ये आपकी सीरीज़ है, इस तरीके से इसका लॉजिक बनेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कथन वाला क्वेश्चन है और निष्कर्ष दिए हुए हैं। इसमें एक आ, आ, पहले कुछ कथन दिया हुआ है, चिकित्सा का पेशा सबसे अनैतिक बन गया है, लोग बीमार होने से डरने लगे हैं। तो पहला आपका जो दिया है निष्कर्ष वो है चिकित्सा ही एकमात्र अनैतिक पेशा है। दूसरा दिया हुआ है अनैतिक लोग ही बीमार होते हैं। तो आपके जो दो, दोनों निष्कर्ष हैं वो गल, दोनों ही गलत हैं, दोनों ही अनुसरण नहीं करते हैं। तो ये आपका डी नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ये वाला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक जनरेटर रूपांतरित करता है। तो जनरेटर क्या होता है, आपने शादियों में देखा होगा, उसको जनरेटर बोलते हैं। उसमें क्या करते हैं अपन, पेट्रोल या डीजल से उसको चलाते हैं। डीजल से यह क्या करता है, डीजल इंजन चलता है तो मैकेनिकल एनर्जी प्रोवाइड करता है। जब मैकेनिकल एनर्जी से एक शाफ्ट से कनेक्टेड होती है मोटर से, जनरेटर से सॉरी, तो जनरेटर क्या घूमता है तो वो क्या करता है, इलेक्ट्रिकल सप्लाई आ जाती है, अपनी इलेक्ट्रिसिटी जल जाती है। तो ये करता है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट, या फिर बोल सकते हैं यांत्रिक एनर्जी को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आ, इसमें आ, के एल के साथ एक निश्चित दूरी तीन किलोमीटर में तय करता है, तीन तीन किलोमीटर की गति से तय करता है, ठीक है। एंड उसके बाद एम जो है, एम के साथ सिक्स किलोमीटर की गति से तय करता है, ठीक है। टोटल जो वो तय करता है वो ट्वेंटी सेवन है एंड टोटल जो घंटे हैं वो सेवन है। तो आपको याद रखना है जो के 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 साथ जो तय करता है वो तीन किलोमीटर पर करता है और एम के साथ जो करता है वो सिक्स किलोमीटर पर करता है। दोनों का योग आपको ट्वेंटी सेवन दिया है तो और सात घंटे करता है टोटल, ठीक है। तो आपको सात में से कुछ इसके साथ करता है, कुछ इसके साथ करता है। मतलब कहने का ये है कि जो सात घंटे करता है ना वो कुछ के के साथ करता है, कुछ एल के साथ करता है। अब हमें पता नहीं है कि कितने, लेकिन उसका काउंटिंग दिया हुआ है ट्वेंटी सेवन और स्पीड यहाँ पे दी हुई है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सात में से मान लीजिए कि चार घंटे वो के के साथ करता है, मान लीजिए चार घंटे करता है, ठीक है ना। तो ये इसकी जो स्पीड है वो कितनी है, तीन है, तब आंसर नहीं आएगा आपका, गलत आएगा। अब हम देखते हैं कि पाँच करता है मान लीजिए, ठीक है ना, पाँच करेगा, मान लीजिए पाँच करता है तो इसका गुणा पाँच से करेंगे तो हो जाएगा पंद्रह, क्योंकि स्पीड इसकी तीन है और टोटल डिस्टेंस निकालेंगे तो पाँच तीन पंद्रह किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जब निकालेंगे तो बचा आप जब पाँच इसके साथ करता है तो बचा कितना, दो, तो बारह इसके साथ किया है ना, तो टोटल कितना हो गया मिला के ट्वेंटी सेवन। तो मतलब हमारा यही वाला आंसर हो जाएगा। तो इसमें निकालना क्या है, एम के साथ कितनी दूरी तय करता है, तो एम के साथ के एल एम, यहाँ पे एम आएगा, सॉरी, एम के साथ कितनी दूरी तय करता है, ट्वेल्व किलोमीटर। तो बी वाला आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको इसमें थोड़ा सा एजम्पशन करके देखना है, हर पर रख के देख लेना है, जो भी आएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक वस्तु को पाँच प्रतिशत की हानि पर बारह सौ पैंतीस रुपये में बेचा गया। तो बारह पर पाँच प्रतिशत की हानि पे अगर बेचा गया तो कितने रुपए में बिकी, नाइन्टी फाइव परसेंट मूल्य पे बिकी। जो एक्स का है उसका नाइन्टी फाइव परसेंट हमें कितना दिया है, नाइन्टी फाइव परसेंट दिया है हमारा बारह सौ पैंतीस। तो हमारा जो जो हमारा x is equal to हो जाएगा वो x कितना हो जाएगा यहाँ से, एक्स निकालिए कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा हमारा बारह सौ, एक्स हो जाएगा हमारा तेरह सौ, सॉरी, ठीक है, एक्स तेरह सौ हो जाएगा। अब हमें निकालना है दस परसेंट के लाभ पे, तो दस परसेंट इसका निकाल के इसी में जोड़ देंगे तो इसका दस परसेंट कितना होगा एक सौ तीस, तो जब एक सौ तीस इसमें जोड़ेंगे तो ये आएगा चौदह सौ तीस रुपये, तो ये, ये चौदह सौ तीस आंसर हो जाएगा। तो इसका सीधा सीधा सिंपल करना है आपको कि जैसे मान लो पाँच परसेंट हानि दिया हुआ है तो ये टोटल का पाँच परसेंट कम करेंगे तो पाँच परसेंट मतलब नाइन्टी फाइव परसेंट है ना, तो एक्स का नाइन्टी फाइव परसेंट हमको दिया हुआ है, तो कितना दिया हुआ है बारह सौ पैंतीस, ठीक है ना। तो ये बारह सौ पैंतीस एक्स का वैल्यू आपका तेरह सौ रुपये आ जाएगा, है ना। तेरह सौ जब इसका वैल्यू आ जाएगा तो इसका टेन परसेंट, आपको टेन परसेंट लाभ चाहिए ना इसमें, तो टेन परसेंट इसका निकाल के इसमें जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा हमारा चौदह सौ तीस रुपये। तो ये मैंने जैसे बताया आपको, ये आंसर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2015 के अंत में, अंत तक भारत ने अंटार्कटिका में खालिस्तान अनुसंधान स्टेशन स्थापित कर दिए हैं। तो 2015 ये मान लो करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है उस समय का, उस समय जो आपका ट्रेंडिंग में चल रहा होगा अंटार्कटिका का जो अनुसंधान है वो ट्रेंडिंग में चल रहा होगा, इसलिए इसके क्वेश्चन हर पेपर में आपको मिल रहे हैं। तो 2015 में के अंत में जो भारत ने, भारत ने अंटार्कटिका पे जो अनुसंधान चल रहा है तो कितने स्टेशन स्थापित कर लिए थे अंत तक, तो इसका आंसर जो है आपका तीन हो जाएगा बी, क्योंकि तीन स्टेशन स्थापित कर चुका था 2015 के अंत तक भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम मतलब जीपीएस के संबंध में सत्य नहीं है। जो जीपीएस सिस्टम वो होता है जो आप मोबाइल में नेविगेशन यूज़ करते हो या जो गूगल मैप का यूज़ करते हो, उसको जीपीएस सिस्टम के थ्रू वो वर्क करता है। तो उसके बारे में आपको कुछ कथन दिए हुए हैं, इसमें से कौन सा कथन सही नहीं है वो आपको बताना है। तो ये एक अंतरिक्ष पर आधारित नेविगेशन प्रणाली है, तो ये तो बिल्कुल सही है क्योंकि ये उपग्रह से रिलेटेड है कि उपग्रह छोड़ा गया था। नेक्स्ट है एक चक्रवात की भविष्यवाणी, तो ये गलत है आपका, ये चक्रवात की भविष्यवाणी नहीं करता है, बाकी दोनों आपके सही हो जाएंगे। तो ये जो है आपका बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे एक व्यक्ति के पास तीन सौ पचासी रुपये पाँच दस बीस रुपए के नोटों के समान संख्या है। तो ये जब आप सॉल्व करेंगे तो ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। किसी पूछा गया है किसी आदमी के पास पाँच दस और बीस रुपए के नोट हैं और वो बराबर बराबर की संख्या में है, ठीक है, और टोटल है तीन सौ पचासी। तो आप यहाँ पे जब इसमें यहाँ पे लिखा है कुल नोटों की संख्या, तो कुल नोटों की संख्या मान लीजिए कि बराबर है इन तीनों के पास, तो तीन का भाग उसमें जाएगा। तो इसमें मान लीजिए सात में जाता है, पंद्रह में जाता है और इक्कीस में जाता है, लेकिन ये दोनों ही आंसर नहीं है बिकॉज इसमें जो इसका करेक्ट आंसर है वो इसमें दिया ही नहीं है, तो इसलिए इस क्वेश्चन को आर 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 बी ने रिजेक्ट कर दिया है, कैंसिल कर दिया है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपका फिर से आ, ये ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। आपको पता है ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन आपको होमवर्क में रहता है, तो आप इसको स्वयं सॉल्व करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लोंगूस त्यौहार कहाँ का लोकप्रिय है? तो लोंगूस जो त्यौहार है भारत के किस स्टेट का लोकप्रिय त्यौहार है, लोकप्रिय त्यौहार है वो बताना है आपको। तो ये है आपका सिक्किम का, सिक्किम का ये लोकप्रिय त्यौहार है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये एक सॉल्व करना है आपको, ये क्वेश्चन दिया हुआ है तो इसको कैसे सॉल्व करना है। मान लीजिए यहाँ पे इसको ए मानिए, इसको ए मानिए पूरे को, इसको बी मान लीजिए पूरे को, ठीक है, ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। या फिर ऐसे आप सॉल्व कर सकते हैं कि 525 और इसको जोड़ दें और इसको घटा दें, तो वैसे भी आप सॉल्व कर सकते हो। या फिर आप नहीं इसको ऐसे सॉल्व करना चाहते हो तो आप लोग ऐसे सॉल्व कर सकते हो इसको कि जो ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर जो होता है वो हो जाता है फाइनली फोर ए बी, ठीक है ना। ये फोर ए बी होता है जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो फोर ए बी हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, फोर, मान लो इसको ए माना है, इसको बी माना है, सॉरी इसको 525 है उसको ए माना है, और जो जो ये है आ, मैं लिख देता हूँ 525 है उसको ए मानते हैं और दो सौ बावन है उसको बी मानते हैं, ठीक है। तो फिर क्या होगा, यहाँ पे four A B upon A B, ये इसको ए बी माना तो ये ए बी ए बी कट जाएगा, तो बचेगा क्या हमारा, फोर बचेगा, तो बी नंबर का हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विषम को चुना है, विषम मतलब इसमें ऑड वन आउट करना है आपको। तो इसमें देखो Silent Valley, Silicon Valley, Indus Valley and Damodar Valley, तो ये चार में से आपको अलग करना है। तो ये आपका जो बी नंबर का ऑप्शन है ये अलग है, जो सिलिकॉन वैली है ये अलग है इनमें से, तो ये वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रधानमंत्री ने बारहवें दक्षिण एशियाई खेलों का उद्घाटन 5 फरवरी को कहाँ की, 5 फरवरी 2016 को कहाँ किया। तो आप याद रखिए कि आपका जो पेपर हुआ था, ये आपका जो मैं पेपर करा रहा हूँ ये 6 तारीख को हुआ था, ठीक है ना, 6 अप्रैल को आपका 5 फरवरी का क्वेश्चन आया है, तो मतलब करंट का क्वेश्चन है ये उस समय का। तो ये आपका बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट है, मतलब आपका गुवाहाटी में जो प्रधानमंत्री जी थे मोदी जी, उनने एशियाई खेलों का उद्घाटन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बायोगैस का प्रमुख हिस्सा खाली स्थान होता है। तो बायोगैस का जो प्रमुख हिस्सा होता है वो होता है मीथेन, ठीक है ना, मीथेन होता है, उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी एच फोर। तो आपको अगर फॉर्मूला लिखने को आता है तो आप सी एच फोर लिखेंगे मीथेन का, और जो बायोगैस का प्रमुख अवयव है या प्रमुख घटक है वो होता है मीथेन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कुष्ठ रोग को खाली स्थान के नाम से जाना जाता है। तो कुष्ठ रोग का नाम आपने सुना होगा, उसको और किस नाम से जाना जाता है, तो वो है हैंसेन रोग। तो हैंसेन रोग के नाम से कुष्ठ रोग को जाना जाता है, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक समलंब चतुर्भुज वाला है, तो समलंब चतुर्भुज कुछ ऐसा होता है, है ना। तो इसलिए ये जो होता है ये आप यहाँ से लंब डालते हो ऐसा कुछ बनता है, ठीक है। इसको ए बी सी डी बोल सकते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है आप लोगों को होमवर्क है, ये आप लोगों को खुद से क्वेश्चन करना है और अगर नहीं बनता है तो आप हमें कमेंट करके बताएं, हम आपको ज़रूर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सागर, ये फिर आपका ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन है, तो ये भी आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन हमेशा ही आपको होमवर्क रहता है, बिकॉज मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि जो ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन होते हैं वो आपको अपने फैमिली से, रिश्तेदारों से रिलेट करके ही क्वेश्चन सॉल्व करना है, बिकॉज जब आप वैसे सॉल्व करते हो तो आप उसको अच्छे से सॉल्व कर पाते हो और आपका गलत होने के चांस कम हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वह ग्रीन हाउस गैस कौन सी है जो जिसे हंसाने वाली गैस कहते हैं। तो हंसाने वाली गैस मतलब नाइट्रस ऑक्साइड। मैंने आपको शायद पिछले क्वेश्चन पेपर में भी बताया था कि जो आया था ये क्वेश्चन पिछले पेपर में भी था इसी साल के, कि जो हंसाने वाली गैस है उसको उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है नाइट्रस ऑक्साइड। एंड जो भोपाल भोपाल में जो जिस गैस का रिसाव हुआ था उसका उसका नाम है मिथाइल आइसोसाइनाइड। तो ये आपको दोनों गैसें याद रखनी है, बिकॉज ये दोनों कहीं ना कहीं आपको किसी ना किसी पेपर में ज़रूर मिलती हैं, रेलवे में नहीं मिलेंगी तो कहीं ना कहीं ज़रूर मिलेंगी, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रो नेटवर्क प्रोटोकॉल नहीं है। तो नेटवर्क प्रोटोकॉल इनमें से एच टी एम एल नहीं है, because H T M L एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो वेब डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ की जाती है। बाकी तीनों आपके क्या हैं, आपके नेटवर्क प्रोटोकॉल हैं, तो ये नहीं है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पाँच हज़ार रुपये की धनराशि दो वर्ष के लिए पाँच वर्ष साधारण ब्याज तथा समान दर पर वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के परिपक्वता मूल्यों के अंतर ज्ञात कीजिए। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, दोनों का इंटरेस्ट पूछा है, तो आपको क्या है यहाँ पे करना है, सबसे पहले सिंपल ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में जितना ये जो वैल्यू दी गई है इनका दोनों निकालना है आपको, simple interest and compound interest, and दोनों का आपको माइनस कर देना है, सी आई निकालना है इंटू एस आई निकालना है। तो मैंने आपको बताया था दोनों का फॉर्मूला क्या होता है, मैं यहाँ पे सिर्फ फॉर्मूला बताऊंगा आपको। जो सी आई का फॉर्मूला मैंने बताया था वो बताया था P one plus R upon hundred की पावर टी माइनस वन, ये आपका होता है कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला। एंड सी आई का जो सिंपल इंटरेस्ट एस आई का फॉर्मूला जो होता है वो होता है P into R into T upon hundred, तो ये आपका सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला हो जाएगा। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आठवें संयुक्त राष्ट्र महासचिव का नाम क्या है। तो आठवें जो संयुक्त महासचिव थे उनका नाम बताना है, उनका नाम है आपका वॉन वॉन की मून। वॉन की मून उनका नाम है, नाम था। अब हो सकता है कि नए बन गए हों, वो आपको खुद से पढ़ना है और नेट पे सर्च करना है कि ये ये उस समय ये थे तो अभी कौन अभी कौन है, ठीक है ना। तो ये आप लोग सर्च करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सा-, चार साल में एक बार घटने वाली घटना को किस रूप में वर्णित किया जाता है? तो आपको पता है जो दो वर्ष में होता है द्विवार्षिक होता है, जो च-, चार वर्ष में होता है चतुर्वार्षिक होता है, जो तीन वर्ष में त्रैमासिक होता है, जो बहुत सालों बाद दो या दो से अधिक सालों बाद होता है उसको बोलते हैं बहुवर्षीय, ठीक है ना। तो ये, अ, जो चार वर्षों का पूछा गया है तो इसका जो सही आंसर है वो आपका बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है एक सार्थक शब्द बनाने के लिए अव्यवस्थित शब्दों को, तो इसमें जो आपको क्वेश्चन दिया है इसमें पूछा गया है कि जो ये गलत सलत शब्द दिए हुए हैं आप इसको अरेंज कीजिए और एक सार्थक शब्द बनाइए और उनमें से छांटिए कि कौन सा सबसे अलग है। तो देखो इसमें से आपको जब आप पहले को लिखोगे तो ये होगा आपका Venus, V E N U S, Venus. दूसरे को जब आप लिखोगे तो ये कुछ और होगा, एंड तीसरे को लिखोगे तो ये होगा मार्स, एंड चौथे को लिखोगे तो ये होगा आपका जुपिटर। तो ये तीनों आपके क्या हैं, ग्रह हैं आपके, आ, ये ग्रह हैं, ठीक है। बट ये जो आपका सेकंड वाला है ये आपका ग्रह नहीं है, तो ये आपका बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से कौन सा एक एंटीवायरस है? तो एंटीवायरस कौन सा है वो बताना है। तो एंटीवायरस है आपका डॉक्टर वेब। तो एंटीवायरस मतलब जो कहाँ यूज़ किया जाता है, कंप्यूटर के को वायरस से प्रोटेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। एंटीवायरस कई तरीके के होते हैं, एक पांडा करके होता है, एक अवास्ट होता है, उसी प्रकार से एक डॉक्टर वेब करके आता है, वो आपका एंटीवायरस है, ठीक है ना। तो ये, ये आपका करेक्ट डी नंबर का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये सिंपल आपको करने के लिए दिया हुआ है, आप इन दोनों को ऐड करें, यहाँ पे एक्स रखा है, इसको इस तरफ लाएं तो ये, ये माइनस हो जाएगा। तो जब आप इसको करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो डी नंबर का ऑप्शन 2.346। अब ये करके बताने लायक क्वेश्चन नहीं है, ये आप लोग खुद से करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि ये क्या है, इसमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स मान लीजिए, एंड में रख के बता देता हूँ, एक्स इज इक्वल टू आपको लिख देना है यहाँ पे, इसको इन दोनों को इस तरफ ले जाएंगे तो ये हो जाएंगे nine nine zero eight minus point two two one minus nine eight seven six and minus three four point five six seven. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका करेक्ट आ जाएगा, ठीक है ना, आप सॉल्व करें इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप दिल्ली स्थित जंतर मंतर का निर्माण किस महाराजा ने किया था? तो पिछले क्वेश्चन में आया था कि जो जंतर, जंतर मंतर है दिल्ली का वो किस चीज़ से रिलेटेड है, तो आपको मैंने बताया था कि जो आ, आपको मैंने बताया था उस पेपर में कि किस चीज़ से रिलेटेड है। यहाँ पे जंतर मंतर से क्वेश्चन आया है कि ये किस ये किसने बनवाया था, तो ये बनवाया था आपका जयपुर के जो महाराज थे जय सिंह द्वितीय, उन्होंने ये इसका निर्माण करवाया था, ठीक है ना। तो ये आपका बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका क्वेश्चन शो नहीं हो रहा है, ये क्वेश्चन ही नहीं आ पाया, तो इसलिए इसको सॉल्व नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रीजनिंग से रिलेटेड है। इसमें आपको कुछ डायरेक्शन दी हुई है, आपको उस डायरेक्शन को फॉलो करके आपको बताना है कि फाइनल स्टेज क्या है उस महिला की। तो आपको इस ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले आपको दिशा बना लेनी है, ठीक है ना। तो दिशा जब आप बनाओगे तो ये पूरब होती है, ये पश्चिम होती है, ये उत्तर होती है एंड ये दक्षिण होती है। तो अब इसको आपको डायरेक्शन के हिसाब से लिखना है। तो सबसे पहले जो महिला है आपको यहाँ मानना है, इसके बाद वो दक्षिण में कितनी जाती है, पंद्रह। फिर उसके बाद दाएँ मुड़ती है, दाएँ कितने जाती है, पैंतीस जाती है एंड उसके बाद फिर आपका दाएँ मुड़ती है और ये फिर पंद्रह जाती है, ठीक है ना। और उसके बाद फिर आपकी बाएँ मुड़ के पाँच जाती है, तो यहाँ पे पाँच। तो आपको ये बताना है कि महिला जो फाइनल स्टेज ए में थी वो ए से और सी मान लीजिए कि लास्ट है, तो ए और सी की दूरी आपको बताना है। तो आप जब जैसे ही यहाँ देखेंगे, भले ही वो ऐसी गई बट इसके पैरेलल है ये, तो ये कितनी होगी, पैंतीस होगी और ये पाँच होगी। तो पैंतीस प्लस पाँच टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, चालीस। तो ये चालीस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। जो एसी का वैल्यू वो चालीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कुछ इस तरीके से कोडिंग डिकोडिंग वाला दिया हुआ है। इसमें पी आई एक्स आई ई को आपको लिखते हैं ये, तो आपको एलिवेटर जो है उसको क्या लिखेंगे। तो आप यहाँ पे देखोगे जो एक्स है वो एक्स की जगह पे एक्स लिखा हुआ है, मतलब जो सेंटर वाला पॉइंट है वो आपको सेंटर में ही लिख देना है। मतलब यहाँ पे सेंटर वाला पॉइंट ए है तो आपका जो सेंटर में आएगा वो ए ही आएगा आंसर में। एंड यहाँ पे नेक्स्ट में क्या लिखा है, यहाँ पे आंसर में ओ है तो यहाँ पी आया है, तो यहाँ पे ऐसे ही डी है, सब में डी दिया हुआ है तो डी है तो ई आएगा सबसे पहले आगे, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पे एच है तो आई लिखा हुआ है, तो अब एच है तो आई लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्या है, एल है, तो के आएगा यहाँ पे, के के बाद एल है ना। नेक्स्ट आपका यहाँ पे लिखा हुआ है ई, है ना, ई के बाद क्या, ई का के बाद आता है डी के बाद, तो यहाँ पे डी आ जाएगा। अब ए के जगह पे ए ही आएगा बिकॉज सेंटर वाला सेम है। एंड तो अब इसको ई के डी ए, तो ई सॉरी यहाँ पे डी आएगा, तो यहाँ पे आएगा डी के डी, डी के डी ए, तो डी के डी ए आपका दो ही जगह, एक ही जगह मिल रहा है, यहाँ भी मिल रहा है, ठीक है ना। तो इसको आगे को भी चेक करना पड़ेगा। जब आगे को चेक करोगे आप तो यहाँ क्या है, एम है तो यहाँ एन आएगा, तो यहाँ एन आ गया। यहाँ पे क्या है, एन है तो ओ है तो ओ आएगा, यहाँ पे क्यू है तो आर आ गया, तो यहाँ पे ये आपका आंसर आ गया। तो फर्स्ट वाला आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक कुंजी से रिलेटेड है, मतलब आपका कंप्यूटर से रिलेटेड है। इसमें पूछा गया है कि जब आप कंप्यूटर में पेस्ट करना चाहते हो किसी चीज़ को तो आप कौन से कीवर्ड का यूज़ करते हो, कौन सी कुंजी का यूज़ करते हो। तो आपको पता है कंट्रोल प्लस भी अगर दबाते हैं तो कोई भी चीज़ पेस्ट हो जाती है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वह कौन सा सुरक्षा बल है जो केंद्रीय गृह मंत्रालय के तहत नहीं आता है? तो ये आपका पता है कि जो रेलवे होता है वो केंद्रीय सरकार के अंतर्गत नहीं आता है, उसका एक अलग मंत्रालय होता है, होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत नहीं आता है। गृह मंत्रालय मतलब होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत नहीं आता है, रेलवे एक अलग मंत्रालय है, रेलवे सुरक्षा बल उसी के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। तो ये आपका सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक निश्चित धनराशि का परिपक्वता मूल तीन साल में पंद्रह परसेंट साधारण ब्याज की दर से सतासी सौ रुपये है, तो मूलधन ज्ञात कीजिए। तो आपको इसमें क्या ज्ञात करना है, इसका मिश्र धन दिया हुआ है, तो P into R into T upon hundred is equal to आपको यहाँ पे आ, निकालना है, मतलब आपको यहाँ पे मिश्रधन दिया हुआ है तो आपको P निकालना है, तो आपको R दिया हुआ है, ठीक है, आपको टाइम दिया हुआ है, ठीक है, आपको मिश्रधन दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिखेंगे सतासी सौ माइनस एक्स। सतासी सौ माइनस एक्स इसीलिए लिखा क्योंकि जब इसमें से ये टोटल मिश्रधन में से अपन मूल जो P है, P मतलब यहाँ पे P लिख सकते हैं, P है वो घटा देंगे तो हमारा इंटरेस्ट आ जाएगा। तो हमारा जो इक्वेशन बनेगा P into R into T upon hundred is equal to eight seven double zero minus P। जब आप इसको सॉल्व करोगे, आर और टी का वैल्यू आपको गिवन है, तो P यहाँ पे अननोन हो जाएगा। यहाँ पे सॉल्व करके P का वैल्यू जब आप निकालोगे तो आपका आंसर नंबर बी आएगा, सिक्स थाउजेंड आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका निकालेंगे, यहाँ लिखा हुआ है owl is equal to fifty लिखा हुआ है, n is equal to fourteen, n is equal to अगर फोर्टीन लिखा हुआ है तो इसका सीधा सा मतलब है कि आपको सीक्वेंस नंबर दिया हुआ है, मतलब ए को वन लिखा है, टू बी को टू लिखा है और जेड को छब्बीस है ना। तो ऐसे मैंने बताया था पिछले वीडियो में आपको इजोटी से सॉल्व करते हैं, E J O T Y, मतलब ये ज़ीरो ये होता है five ten fifteen twenty and twenty five ये होता है। तो आप जब इसको लिखोगे एजोटी से फॉर्मूले से इसको सॉल्व करोगे तो ये क्या आएगा, ये आएगा आपका, ये आपका आएगा टी को लिखते हैं अपन ट्वेंटी एंड आई को लिखते हैं नाइन प्लस एम को लिखते हैं थर्टीन एंड प्लस ई को लिखते हैं फाइव। जब आप सबको जोड़ोगे तो ये आएगा आपका फोर्टी सेवन, बी नंबर का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से समानता का पता लगाएं। तो जब समानता आप अदरक देखोगे, शलजम देखोगे, गाजर देखोगे, मूली देखोगे, तो आप देखोगे ये तीनों ज़मीन के अंदर होते हैं। अदरक, शलजम, गाजर और मूली सभी ज़मीन के अंदर होते हैं। तो इसका मतलब क्या है, ये सारी जड़ें हैं, है ना, ये सारी जड़ों के नाम है। तो ये आपका डी नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दो संख्याओं का अनुपात चार अनुपात तीन है तथा उनका एच सी एफ आठ है, तो एल सी एम ज्ञात करो। तो उनका जो अनुपात है वो क्या है, चार अनुपात तीन दिया हुआ है, एंड जो एच सी एफ है मतलब जो आपका एच सी एफ है वो आठ दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको फोर कर देना है, इंटू थ्री कर देना है, इंटू एट कर देना है। फोर और थ्री इसी इसीलिए कर देना है बिकॉज जब आप इसका कॉमन निकालते हो तो कॉमन तो आपका आठ आया होगा ना, जब आप एच सी एफ निकालते हो तो कॉमन आठ आया होगा, एंड चार और तीन ये दो बचे होंगे तो इन दोनों का गुणा करेंगे एंड जो कॉमन है उसका भी गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा आठ चौको बत्तीस और बत्तीस गुणा तीन करेंगे तो ये आएगा आपका बी नंबर का नाइन्टी सिक्स आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो बी आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, एक वस्तु को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर नौ सौ बीस रुपये में बेचा गया, तो बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए कितने रुपए में बेचा जाएगा? तो पंद्रह परसेंट लाभ कमाया गया, लाभ मतलब एक सौ पंद्रह परसेंट है ना, तो ये किसका एक सौ पंद्रह परसेंट है, एक्स का एक सौ पंद्रह परसेंट बराबर कितना दिया हुआ है, नौ सौ बीस, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा यहाँ पे आठ सौ आ जाएगा। जब आप इस क्वेश्चन इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपका एक्स इज इक्वल टू आएगा एट हंड्रेड एंड आपको निकालना है फिर बीस परसेंट लाभ, तो एट हंड्रेड का बीस परसेंट कितना हुआ, एट हंड्रेड का हम बीस परसेंट निकालेंगे तो ये होगा हमारा एक सौ साठ रुपये, तो एक सौ साठ हम इसमें जोड़ देंगे तो ये हमारा हो जाएगा सिक्स एंड नाइन। तो हमारा जो बीस परसेंट लाभ के साथ जो हमारा वस्तु का विक्रय मूल्य हो जाएगा वो हो जाएगा आपका नौ सौ साठ रुपये। तो ये हो जाएगा आपका सी नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस देश का नाम बताएं जिसकी मुद्रा का नाम रुपया नहीं है। तो रुपया भारत में भी चलता है आपका, पाकिस्तान में भी चलता है, श्रीलंका में भी चलता है, नेपाल में भी चलता है। अब रुपया ऐसा नहीं है कि जो इंडिया में रुपया चलता है उसमें गांधी जी बने रहते हैं तो पाकिस्तान में भी गांधी जी, उनके उनके यहाँ पे जिन्ना बने रहते हैं, नेपाल में कुछ और बने रहते हैं, श्रीलंका में कुछ और बने रहते हैं, बट उसका नाम रुपया है, ठीक है ना। म्यांमार में जो करेंसी चलती है वो उसका नाम रुपया नहीं है, तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बाकी तीन से अलग है? तो इसमें से बताना है कौन सा बाकी तीन से अलग है, तो आप इसको पढ़ेंगे, पालक, मसूर की दाल, धनिया और सलाद पत्ता। तो जब आप तीन को देखेंगे, इसको, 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 तो ये तीनों हरी सब्जियां हैं, सॉरी ये तीनों हरी सब्जियां हैं, पालक, धनिया एंड सलाद पत्ता, ये तीनों हरी सब्जियां हैं। बट ये क्या है, मसूर दाल, दाल पीले कलर की होती है, तो ये आपकी दाल है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये सबसे अलग है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उन्नीस सौ उनतीस के सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो मुख्य उद्देश्य क्या था सविनय अवज्ञा आंदोलन का? तो उसका उद्देश्य था कि ब्रिटिश सरकार जो थी उसके सभी आदेशों का संपूर्ण तरीके से उल्लंघन करना या मानना, उनको नहीं मानना, अवज्ञा करना उनकी, ठीक है ना। तो ये ये उसका मुख्य उद्देश्य था। उन्नीस सौ उनतीस में ये हुआ था। तो ये क्वेश्चन आपको आ सकता है कि जो साबिना अवज्ञा आंदोलन हुआ था वो कब हुआ था, तो आपको लगाना है उन्नीस सौ उनतीस, तो ये भी याद रखना है। एंड इसका जो अभी करेक्ट आंसर है उसका आंसर है ए नंबर ऑप्शन, ब्रिटिश सरकार के आदेशों की पूर्ण तरीके संपूर्ण तरीके से अवज्ञा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय मुद्रा नोटों के अग्रभाग पर दिखाई देने वाला भारतीय reserve bank of India, reserve bank of India के मुद्रण के लिए किस तकनीकी का प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर है इंटाग्लियो प्रिंटिंग। तो इंटाग्लियो प्रिंटिंग का यूज़ किया जाता है नोटों को छपने के लिए, ठीक है ना। तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप ज़रूर याद रखें। इसका ऑप्शन करेक्ट आंसर ई ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लट्टू को घुमाना किसका उदाहरण है? तो लट्टू आपने देखा होगा, देखा नहीं होगा तो कहीं ना कहीं देखा होगा, मतलब आपने कैलेंडर वगैरह या जो जब आप छोटे में पढ़ते थे तो लट्टू आपने ज़रूर फ़ोटो में देखा होगा, या फिर हो सकता है कि घुमाया हो। तो वो किस सिद्धांत पे कार्य करता है या किस चीज़ का उदाहरण है, तो वो है आपका केंद्राभिमुख बल का, ठीक है ना। वो केंद्राभिमुख बल का आपका उदाहरण है, वो एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चार में से तीन संख्याओं का औसत अठारह है तथा अंतिम तीन संख्याओं का औसत चौदह है, तो पहली तथा अंतिम संख्या का योग सोलह है, ठीक है। तो अंतिम संख्या आपको ज्ञात करनी है। चलिए, तो इसमें ये आपका एवरेज का क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आ, इसमें कुछ गलती है, RRB द्वारा ये क्वेश्चन को कैंसिल कर दिया गया था, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, इस क्वेश्चन को आइडिया दे देता हूँ कैसे सॉल्व करते हैं कि जो चार संख्याओं का योग दिया, जो औसत दिया है वो अठारह दिया है, तो योग कितना होगा, आठ तीन चौबीस, अठारह, फिफ्टी फोर, सॉरी ये फिफ्टी फोर इनका हो जाएगा। एंड अंतिम जो चार संख्याएं हैं उनका जो योग होगा वो कितना होगा, फोर्टी टू, ये फोर्टी टू हो जाएगा। जब फोर्टी टू घटाएंगे इसमें तो जो आएगा आपका ट्वेल्व, तो जो आपकी संख्या हो जाएगी, जो बीच की संख्या है वो हो जाएगी आपकी बारह। तो इस तरीके से उसको सॉल्व करते हैं, बट इस क्वेश्चन में कुछ ना कुछ गलती है इसलिए अपन इसको हाथ नहीं लगाते हैं, बिकॉज आपके मन में गलत कॉन्सेप्ट बन जाएंगे, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तमिलनाडु का सबसे लोकप्रिय नृत्य कौन सा है? तो तमिलनाडु का सबसे लोकप्रिय नृत्य आपका है, नृत्य आपका है कारगम। कारगम वहाँ का जो नृत्य है वो सबसे लोकप्रिय है, ठीक है ना। तो इसको याद रखना है। तो आप लोगों को जितने भी स्टेट हैं उनके जो जितने भी फेस्टिवल हैं खुद के जो वो मनाते हैं और जितने भी डांस हैं या जो लैंग्वेजेस हैं उनको याद करके ज़रूर जाना है, बिकॉज जब भी रेलवे का पेपर होता है तो आपको लैंग्वेजेस, डांस और वहाँ की जो फेस्टिवल हैं और फेस्टिवल में कैसे मनाते हैं, वो कौन से समुदाय द्वारा मनाया जाता है, ये क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ये आप पढ़ के जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यदि यू आर जॉन, तो इसमें कुछ वाक्य दिए हुए हैं उनको कोड किया हुआ है, वाक्यों को कोड किया हुआ है। एंड आपको पूछा गया है लास्ट में कि जो लास्ट में आपको पूछा गया है कि जो इज़ है, इज़ है वो किसके द्वारा कोड किया गया है, ठीक है ना। तो आप जब इसमें देखेंगे तो इज़ आपका जॉन इज़ गुड में आता है, सिर्फ एक ही में आता है, ठीक है ना, और किसी में नहीं आता। तो जब कोई भी चीज़ एक में आता है तो हम उसको फाइंड आउट नहीं कर सकते, ठीक है ना, हमें पता नहीं चलेगा कि कौन सा, देखो जॉन है, जॉन तो दो में आ रहा है, बट गुड है, इज़ गुड, इज़ गुड तो दो में आ रहा है, तो इज़ गुड जब दो में आ रहा है, इज़ गुड तो इज़ भी एक में आ रहा है और गुड भी दो एक में आ रहा है, दोनों चीज़ें एक ही एक में आ रही हैं, तो हम कंपैरिजन नहीं कर सकते। मान लीजिए इज़ इसमें भी होता है और इसमें, तो हम दोनों का कंपेयर करते, बट हम कंपेयर यहाँ पे नहीं कर सकते, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा कि हम इसको फाइंड आउट नहीं कर सकते, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए का भाग बी के भाग से दो गुना है, ठीक है ना, ए का भाग बी के भाग से दो गुना है, जिसका भाग सी के भाग से तीन गुना है, ठीक है ना। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसमें लिखा हुआ है जो ए का भाग है वो बी के भाग से क्या है, दोगुना है, जो बी का भाग है उससे दोगुना है। एंड लिखा हुआ है जिसका भाग सी के भाग से, सी के भाग से तीन गुना है, ठीक है ना। तो जो बी का भाग है वो सी के भाग से क्या है, तीन गुना है, तो इसका जो अनुपात हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, एक अनुपात ये हो जाएगा एक अनुपात दो अनुपात सिक्स, तो ये हो जाएगा आपका ए का, बी का एंड सी का। तो ये तीनों का अनुपात आ गया और टोटल दिया आपका अठारह सौ। अब बाकी आप लोगों को कैलकुलेशन आपके ऊपर छोड़ता हूँ मैं, आप लोगों को ये करना है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम ग्यारह प्राकृतिक संख्याओं का माध्य निकालिए। तो प्रथम ग्यारह प्राकृतिक संख्याएं एक से लेकर ग्यारह तक होंगी, ठीक है ना। तो पहली होगी वन एंड आखिरी होगी ग्यारह। तो जब भी ऐसा केस आए कि पहली और आखिरी दी हुई हो तो आपको क्या करना है, A plus N upon two करना है। मतलब यहाँ पे ए है पहली संख्या, एन है आपकी लास्ट संख्या, एंड टू का आपको भाग दे देना है। तो वन प्लस ग्यारह अपॉन टू करेंगे जब आप, तो यहाँ पे आपका सिक्स आएगा और सिक्स आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यही बी आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित समीकरण में यदि गणितीय ऑपरेटर, तो आपको फिर से यहाँ पे एक इक्वेशन दी हुई है ये वाली, इसमें बोला गया है माइनस और इंटू को अगर एक्सचेंज कर दिया जाए, तो आप जब एक्सचेंज करोगे यहाँ माइनस की जगह पे गुणा लिखेंगे एंड प्लस वन एंड गुणा की जगह पे माइनस लिखेंगे एंड फिफ्टीन अपॉन थ्री, तो यहाँ पे जब काटेंगे तो पाँच आएगा, यहाँ पे जब सॉल्व करेंगे तो चार, यहाँ पे आएगा चौबीस प्लस एक पच्चीस, पच्चीस में से पाँच गए तो बीस, बीस आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सिंपल कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन है, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 2015 में बैडमिंटन के लिए अर्जुन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? तो 2015 में ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, उस समय बैडमिंटन के लिए किसे अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था वो बताना है। तो ये है आपका आंसर किदम्बी श्रीकांत। किदम्बी श्रीकांत को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब मैं आपको बताता हूँ कि 2018, 19 और 20 में जिन जिन को भी अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है आप उनको भी याद करोगे, because current affairs में अब वो आपके क्वेश्चन हैं। ये क्वेश्चन आपको आने के चांसेस आपको एक परसेंट है, लेकिन जो करंट के क्वेश्चन है वो आने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं, इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व धरोहर स्थलों के संबंध में विषम का पता लगाएं। तो विश्व धरोहर कौन कौन सी हैं? राष्ट्रपति भवन नहीं है, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है, ताजमहल है एंड सूर्य मंदिर है। तो तीनों विश्व धरोहर हैं, ये नहीं है, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मतलब ए नंबर का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रेड बनाने के में इस्तेमाल किया जाने वाला खमीर कौन सा है? तो इसका आंसर है किण्वन के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। तो ये वाला किण्वन वाला आपका सही है, क्योंकि ब्रेड से रिलेटेड रिलेटेड आपसे जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है और उसमें अगर किण्वन के बारे में लिखा हुआ है तो आपको यही वाला आंसर लगाना है, because जब आप ब्रेड बनाते हैं तो उसमें जो प्रोसेस का इस्तेमाल होता है वो किण्वन प्रोसेस है, ठीक है ना, तो यही आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए हुए कथनों को ध्यान से पढ़ें एंड प्रश्न के उत्तर दें। तो इसमें आपको सिर्फ कथन दिए हुए हैं, निष्कर्ष नहीं दिए हुए हैं। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि शायद ये क्वेश्चन गलत होना चाहिए, बट इसमें दिया हुआ है तो क्या ही बोल सकते हैं। तो इसको हम लोग सॉल्व नहीं करेंगे because इसमें आपको निष्कर्ष नहीं दिए हुए हैं, सिर्फ कथन दिए हुए हैं, तो कथन के आधार पर हम कैसे लगा सकते हैं आंसर, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन भी कुछ इसी प्रकार है, आप लोग करके देखें, अगर आपको बनता है तो ठीक है, नहीं बनता है तो आप हमें तो इसको छोड़ ही दें, कोई दिक्कत नहीं है। हम बहुत सारे क्वेश्चन कर रहे हैं, दो क्वेश्चन छोड़ देंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक आयत की एक भुजा बारह मीटर की है, तो आयत होता है कुछ इस तरीके से रेक्टेंगल, उसकी एक भुजा बारह है, ठीक है, एक भुजा बारह है, ठीक है, और उसका जो विकर्ण है वो है तेरह। तो आपने यहाँ पे देखा जो यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, तो जब यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम से आप इसका वैल्यू निकालोगे तो ये आएगा आपका पाँच। ये वैल्यू निकालोगे आपका हाइपोटेनियस का स्क्वायर माइनस आपका बेस का स्क्वायर, मतलब बारह का स्क्वायर इज इक्वल टू, मान लीजिए ये बी है तो बी का स्क्वायर, तो यहाँ जब बी का वैल्यू निकालोगे तो आपका पाँच आएगा। तो पाँच जब इसका वैल्यू आ गया तो आपको निकालना है क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल होता है एल इंटू बी, तो एल इंटू बी करोगे तो पाँच पंद्रह गुणा हो जाएगा पाँच, सॉरी बारह गुणा पाँच, तो बारह पंचे होता है साठ, तो साठ मीटर स्क्वायर आपका ये क्षेत्रफल आ जाएगा, तो ए आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शब्दों के चार युग्म दिए गए हैं, इनमें से विषम का पता लगाएं। तो विषम इसमें से कौन सा है, कौन सा ऑड वन आउट है वो निकालना है। तो शनि एक ग्रह है, सूर्य एक तारा है, मिल्की वे तारामंडल एंड जो टाइटन है, टाइटन एक उपग्रह है, तो ये सही है। तो मिल्की वे है वो तारामंडल नहीं है, ठीक है ना। मिल्की वे एक आकाशगंगा है, तारामंडल नहीं है। तो सी वाला जो आपका ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा आपका। मिल्क वे है जो वो एक क्या है, आकाशगंगा है जिसमें हमारी पृथ्वी भी है, मिल्क वे के अंतर्गत आती है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 1.9, 8.4, 3.6 एंड 5.8 की मध्यिका ज्ञात करो। तो मध्यिका मतलब मीन मीडियन आपको निकालना है। तो मैंने आपको बताया था कि जब भी चार संख्याएं होती हैं, चार संख्याएं या इवन बोल सकते हो आप, इवन नंबर होते हैं तो बीच के दो नंबर होते हैं जो ये और ये, इन दोनों को ऐड करके दो का भाग देते हैं। और जब भी ऑड होते हैं तो सेंटर वाला आपका मीडियन होता है। लेकिन यहाँ पे आपका इवन है तो इवन में आप दोनों को लोगे तो ये आएगा आपका ट्वेल्व, दोनों को जोड़ोगे eight point four plus three point six तो आपका आएगा ट्वेल्व, एंड अपॉन में करोगे टू तो ये आएगा सिक्स। तो सिक्स वाला आंसर इसमें नहीं है, तो नहीं है इसीलिए RRB द्वारा रिजेक्ट किया गया है, ठीक है ना। ये RRB द्वारा कैंसिल किया गया है क्वेश्चन क्योंकि इसमें इसका आंसर प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, इस फार्मूला बेस्ड डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए A plus B plus C का जो फार्मूला होता है स्क्वायर का वो होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, ये आपका फॉर्मूला होता है। तो आपको डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू रखना है, यहाँ पे ए प्लस बी प्लस सी का वैल्यू दिया हुआ है सिक्स, तो आप जब स्क्वायर करोगे तो थर्टी सिक्स आएगा, equal to A square B square plus C square का वैल्यू आएगा आपका चौदह, एंड आपका यहाँ पे आ, इसको मान लीजिए कि एक्स मान लेते हैं और दो कॉमन ले लिया तो दो एक्स मान लिया, ए प्लस बी या एक्स नहीं मानते हैं बिकॉज नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। तो छत्तीस यहाँ पे ये इस तरफ जाएगा, छत्तीस प्लस छत्तीस माइनस ये इस तरफ जाएगा चौदह, यहाँ पे हो जाएगा टू ए, टू कॉमन ले लेते हैं, A B plus B C plus C A, ठीक है, ये आपका हो जाएगा यहाँ पे। तो जब आपका A B B C C A का जब वैल्यू निकालोगे तो ये आएगा आपका छत्तीस में से चौदह घटा तो बाईस आया, तो बाईस बटा दो मतलब ये इसका आंसर आ जाएगा ग्यारह। समझ में आया? तो ये आपका बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है। इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए आप देखेंगे यहाँ पे sine theta upon cos theta लिखा हुआ है, ठीक है, sine theta upon cos theta लिखा हुआ है, इनटू में कॉट थीटा लिखा हुआ है। तो कॉट थीटा को हम लिखते हैं cos theta upon sine theta, ठीक है, एंड अपॉन में इसके लिखा हुआ है आपका कॉसेक थीटा। ठीक है, कॉसेक थीटा को हम लिखते हैं वन अपॉन साइन थीटा। ठीक है, ये लिखते हैं। तो ये से ये आपके चारों कट जाएंगे एंड जब ये ऊपर जाएगा तो आपका सिंगल अकेला क्या बचेगा, आपका बचेगा साइन थीटा। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मतलब बी नंबर का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लुई पाश्चर, लुई पाश्चर को किस खोज के लिए जाना जाता है? लुई पाश्चर का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। ये किसने, इन्होंने क्या खोज की थी वो बताना है। तो इन्होंने जो रेबीज का टीका होता है, रेबीज का टीका होता है, जो इंजेक्शन होता है, उसकी खोज की थी, तो इसके लिए ये जाने जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर डी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस पुस्तकालय, तो आपको यहाँ पे देख, देखना है कि यहाँ पे ये देखो कॉम्प्रहेंशन का क्वेश्चन है, तो ये आपको क्वेश्चन डायरेक्ट सॉल्व नहीं करने लगना है, ये कॉम्प्रहेंशन का क्वेश्चन है। किसी कारण से ये इसका जो कॉम्प्रहेंशन जो इसका दिया हुआ था वो नहीं इसमें आ पाया है, इसलिए अपन इस क्वेश्चन को इग्नोर करेंगे, छोड़ देंगे और इस क्वेश्चन को नहीं सॉल्व करेंगे, बिकॉज ये कॉम्प्रहेंशन हमें जब नहीं दिया है तो हम कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ये उसी के ऊपर बेस्ड रहते हैं ये क्वेश्चन। ठीक है ना। तो किसी में भी हमें नहीं दिया है, तीन क्वेश्चन है, तीनों क्वेश्चन को हम लोग छोड़ देंगे अभी के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक अनुवांशिकी the father of modern genetics किसे माना जाता है? तो फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स माना जाता है आपका ग्रेगर मेंडेल को। तो ये आपके करेक्ट आंसर है, बी नंबर का जो ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मैक ओएस सिस्टम किसके द्वारा विकसित ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो जो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किसने बनाया है, किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो उसका करेक्ट आंसर है एप्पल। एप जो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है वो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो वो एप्पल कंपनी द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ब्रिटिश सरकार भारत को कब स्वतंत्रता देने के लिए सहमत हो गई? अब आपको पता है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है, आज़ादी हमें मिल चुकी थी, लेकिन जो गवर्नमेंट थी ब्रिटिश गवर्नमेंट, उसने कब एक वो कब राजी हो गई हमें स्वतंत्रता देने के लिए, वो बताना है। तो वो हुई थी 1946 में। तो सी नंबर का हमारा आंसर करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में मंजूरी प्राप्त लोको लोगो भारत या लोगो लीगो इंडिया परियोजना किससे संबंधित है? जो लीगो इंडिया परियोजना जो संबंधित है वो है गुरुत्वाकर्षण तरंगों के अनुसंधान। तो ये आपका सी नंबर का ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बांग्लादेश में आयोजित अंडर 19 विश्व कप 2016 के लिए कोच कौन था? तो जो कोच बन के गए थे इंडियन टीम के, इसमें कहीं भी नहीं लिखा कि इंडियन टीम का कोच कौन था, बट आप इंडिया में ही रहते हो तो आपको इंडिया की टीम का कोच ही यहाँ पे आंसर में करना है। तो जो कोच थे वो थे राहुल द्रविड़ अंडर 19 टीम के। तो आप यहाँ पे जितने भी अंडर नाइनटीन विश्व कप उसके बाद हो गए हैं या जो भी कुछ हुआ है, उनके जितने भी कोचेस हैं आपको याद कर लेना है। जो करंट में कोचेस हैं वो भी याद कर लेना है, बिकॉज ये उस समय के लिए आपका करंट अफेयर्स था, लेकिन इस समय के लिए ये आपका पुराना हो गया, तो इसके आने के चांसेस कम हैं। तो इसीलिए आप इसको जो नए कोचेस हैं उनको आप ज़रूर याद कर लें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दो बर्तनों का आयतन बराबर है, ठीक है। दो बर्तनों का जो आयतन है जिसमें पानी जो बनता है वो सेम बनता है, जिसमें एक अनुपात तीन तथा दो अनुपात एक अनुपात में दूध तथा पानी रखा गया है। तो एक में जो है एक अनुपात तीन में दूध और पानी है, दूसरे में दो अनुपात एक में है। तो आपको इसमें क्या करना है, यहाँ पे दोनों का जो योग है, मान लीजिए कि आ, इसका योग जो है वो फोर है, इसका योग जो थ्री है, दोनों है, दोनों का, ठीक है। तो जो ऐसी संख्या कोई चूज़ करना है जो चार और तीन दोनों से डिवाइड हो जाती है, तो मान लीजिए कि वो ट्वेल्व है, ठीक है, वो संख्या है ट्वेल्व, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको वन अनुपात तीन में डिवाइड कर देना है। तो जब इसको वन अनुपात तीन में करोगे ये हो जाएगा थ्री अनुपात नाइन, एंड जब आप इसको दो अनुपात तीन में करोगे तो ये हो जाएगा एट अनुपात आपका यहाँ पे हो जाएगा फोर। अब जब आप इसको जोड़ोगे दोनों, क्योंकि आपने मिला दिया है, तो नौ चार ग्यारह होता है, नौ चार कितना होता है तेरह होता है, एंड आठ तीन होता है आपका ग्यारह, तो ये आ जाएगा ग्यारह अनुपात तेरह, ठीक है। तो ये आपका ए नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल इतना है एंड उसकी ऊंचाई जो है इतनी दी गई है, तो आधार कितना होगा। तो एक त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है, एरिया इज इक्वल टू होता है, वो होता है one upon two H into base, ठीक है। तो एच होता है अपना हाइट एंड बी होता है आपका, एच होता है हाइट एंड बी होता है बेस। तो आपको बेस यहाँ पे निकालना है, मतलब आधार निकालना है। तो आप इस फॉर्मूले में वैल्यू रख देंगे, तो आपको यहाँ पे वन अपॉइंट टू लिखना है इंटू एच लिखना है, जो कि आपको दिया हुआ है ट्वेंटी फोर। तो मैं आपको यहाँ पे ट्वेंटी फोर इंटू बेस आपको निकालना है, तो बेस का बी ही लिखा रहने देंगे एंड चार सौ छप्पन, ठीक है, ये यहाँ पे चार सौ छप्पन दिया हुआ है। जब आप इसी इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, आप इसको वन आएगा, यहाँ पे आपका ट्वेल्व आ जाएगा, तो बी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा चार सौ छप्पन बटे बारह। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा आपका डी नंबर वाला ऑप्शन अड़तीस। जो बी का वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा B is equal to thirty eight आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक को खाली स्थान प्रदूषकों की सघनता के आधार पर निर्धारित किया गया। तो कितने यहाँ पे संख्या बताना है, ठीक है। तो वायु की गुणवत्ता सूचकांक को खाली स्थान, तो खाली स्थान में हम भरेंगे आठ, क्योंकि इसका करेक्ट आंसर है डी नंबर वाला ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कुछ गुणा करना है तो ये सिंपल ही है, अगर आप दसवीं तक भी आपने पढ़ा लिखा है तो आप इसको ज़रूर पढ़े होंगे। तो इसको अगर आप डायरेक्ट इसको आपको फार्मूला नहीं पता है तो आप ए माइनस फोर का whole square into A minus four लिख सकते हैं। तो इसका फॉर्मूला सबको याद रहता है, ये होता है A square and B B square, तो बी है आपका चार तो सोलह हो जाएगा and minus eight A B तो एट ए आ जाएगा आपके यहाँ पे, एंड यहाँ पे कोष्टक ए माइनस फोर। तो जब आप इसको गुणा करोगे, ठीक है ना, आपको खुद गुणा करना है, ये गुणा बहुत ही आसान है, कोई टफ नहीं है, छोटा सा सिंपल क्वेश्चन है, कोई लॉजिक नहीं है इसमें। तो इसका जो आंसर आपका आ जाएगा वो आ जाएगा ए क्यू माइनस बारह A square plus fourteen A forty eight A minus sixty four. तो ये आपका डी नंबर का ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये भी सिंपल है, ये बाईस दिया हुआ है यहाँ पे, थ्री दो इक्वेशन को इक्वेट करना है तो ट्वेंटी टू एक्स माइनस ये इस तरफ जाएगा तो थ्री एक्स आ जाएगा इज इक्वल टू ये इस तरफ जाएगा तो two zero seven plus four zero आ जाएगा, ठीक है। तो आप जब यहाँ पे सॉल्व करोगे तो ये आएगा आपका उन्नीस x is equal to two forty seven and जब इसका आप आंसर करोगे तो ये आएगा आपका, ये आ जाएगा आपका कितना आएगा, ये आएगा आपका थर्टीन, थर्टीन तेरह आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। आप इसको सॉल्व करोगे जब, तो सिंपल ही क्वेश्चन है ये, कक्षा पाँचवीं छठवीं वाला क्वेश्चन है मुझे लगता है, इससे ज़्यादा अब नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुछ इस तरीके से, आपको ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, तो ये दो तरीके से सॉल्व हो सकता है। इसमें सबसे पहले या तो आप इसको cos theta is equal to यहाँ पे रूट थ्री अपॉन टू लिख सकते हैं इक्वल टू, ठीक है। तो थीटा इज इक्वल टू लिखेंगे तो cos inverse root three upon two हो जाएगा। तो यहाँ से थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा, थर्टी यहाँ पे थीटा का वैल्यू आ जाएगा। एंड जब आप यहाँ पे रखोगे तो कॉस थर्टी आपको, कॉस थीटा आपको दिया हुआ है, कितना है, रूट थ्री अपॉन टू है, रूट थ्री अपॉन टू है। एंड टेन थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी आई थी, थर्टी, तो टेन थर्टी कितना होता है वन अपॉन रूट टू। तो जब ये ये कट जाएगा तो ये बचेगा वन अपॉन टू। अब आपको दूसरी तरीके से आपको इसको ऐसे सॉल्व करना है कि मान लो आपको cos theta is equal to दिया है रूट थ्री अपॉन टू, ठीक है। तो आप इसको लंब बटा कर्ण जो होता है एल ए एल बटा के के ए, तो इसकी तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। तो A is equal to K upon हो जाएगा क्या, ये ए इज इक्वल टू इतना हो जाएगा और के इज इक्वल टू इतना हो जाएगा। तो यहाँ से आपको निकालना है फिर आधार की वैल्यू, है ना। तो आधार की वैल्यू आप निकालोगे पाइथागोरस थ्योरम से एंड फिर उसके बाद इस वाले फॉर्मूले में वैल्यू रखोगे। तो ये थोड़ा लेंथी हो जाएगा। तो जो मैंने पहले आपको प्रोसेस बताया वो थोड़ा आसान है, आप उससे कर सकते हो या इससे दोनों से करोगे सेम आंसर आएगा, बट उससे थोड़ा सा आसान पड़ता है, इससे थोड़ा सा आपको लंबा पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा की मुख्य शाखा को किस नाम से जाना जाता है? तो ये सीधा सीधा क्वेश्चन है, लूसेंट का क्वेश्चन आपको उठा के रख दिया है।
लूसेंट में डायरेक्ट दिया है कि बांग्लादेश में जो गंगा नदी होती है उसको क्या बोलते हैं, तो बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है, तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ी तथा छोटी कॉपियों पर अंकित मूल्य दस रुपये तथा पंद्रह रुपये है। तो जो मान लो बड़ी कॉपियों को बी से डिनोट करते हैं, छोटी कॉपियों को एस से डिनोट करते हैं, तो ये दस है। एंड आपको एक छात्र पाँच दर्जन छोटी कॉपी लेता है, तो पाँच दर्जन मतलब बारह पंचे साठ दर्जन में लेता है, तो एक दर्जन में बारह होते हैं तो साठ, टोटल इसका प्राइस हो गया छः सौ रुपये। एंड दस दर्जन लेता है बड़ी कॉपी, है ना, दस दर्जन लेता है बड़ी कॉपी लेता है, तो दस दर्जन जब बड़ी कॉपी लेगा, बड़ी तथा छोटी, तो बड़ी है दस रुपये की, बड़ी तथा छोटी कॉपियों पर अंकित मूल्य दस और पंद्रह रुपये है। छोटी कॉपी पाँच दर्जन छोटी कॉपी, तो ये देखिए आपको यहाँ पे आ, उल्टा दिया हुआ है, बड़ी और छोटी दिया हुआ है, यहाँ पे बड़ी का दिया है, यहाँ एक्चुअली छोटी बड़ी होगा, छोटी बड़ी, तो छोटी का दस एंड बड़ी का पंद्रह, यहाँ उल्टा दिया हुआ है, आपको यहाँ पे याद रखना है। तो जब हम अपने हिसाब से करेंगे, मतलब जो क्वेश्चन सही है उसके हिसाब से करेंगे, तो मान लीजिए कि स्मॉल है, जो स्मॉल दस रुपये की है एंड बा पाँच दर्जन खरीदी जाती है, तो ये हो जाएगा बारह पंचे साठ, तो छः सौ रुपये की हो जाएगी। एंड जो बिग कॉपी है, बड़ी कॉपी है, वो खरीदी जाती है दस दर्जन एंड वो भाव पे खरीदी जाती है पंद्रह, तो पन ये बारह एक सौ बीस एंड बारह करोगे तो ये आएगी एक सौ अस्सी, मतलब अठारह सौ, ये आएगा पंद्रह इंटू पंद्रह इंटू पंद्रह इंटू एक सौ बीस, तो ये आएगा आपका अठारह सौ रुपये, ठीक है ना। तो जब आप इसको ऐड करोगे तो ये आएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड, ये आएगा। अब इसमें आपको फ़ायदा कितना लेता है, वो छूट कितनी मिलती है, पाँच परसेंट, तो इसका पाँच परसेंट निकालेंगे, पाँच परसेंट निकालेंगे आप यहाँ पे इसको, तो ये आएगा आपका पाँच परसेंट इसका अगर निकालेंगे हम तो ये आ जाएगा हमारा एक सौ बीस रुपये, ठीक है, ये आ जाएगा हमारा एक सौ बीस रुपये। समझ में आया? तो ये एक सौ बीस हमारा, एक सौ बीस नहीं आएगा, यहाँ पे पाँच परसेंट इसका कुछ निकालेंगे तो कुछ गलत आएगा, है ना, इसीलिए इस क्वेश्चन को रिजेक्ट किया हुआ है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को RRB द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है, तो अब कुछ गलत होगा तभी इसमें RRB द्वारा रिजेक्ट किया गया है, इसलिए इसको कन्फ्यूज़न हो सकता है, इसलिए इसको नहीं टच करेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कथन और निष्कर्ष वाला क्वेश्चन है। इसमें आपको दिया गया है ग्राहक सेवा को ज़बरदस्ती लागू नहीं किया जा सकता, यह अन, यह अंदर तक उजागर होती है। आपको जो निष्कर्ष दिए हुए हैं, निष्कर्ष दिए हुए हैं आपको, ग्राहक सेवा स्वैच्छिक होनी चाहिए। दूसरा दिया है कर्मचारी ग्राहकों की सेवा नहीं करते, तो ये आपका गलत है। आपका केवल जो फर्स्ट वाला निष्कर्ष है वही अनुसरण करता है, इसलिए फर्स्ट वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिनमें इकतीस सौ पाँच को जोड़ने पर वह इतने, तो ये क्वेश्चन भी आपका RRB द्वारा रिजेक्ट किया गया है, तो इसीलिए हम इसको भी सॉल्व नहीं करेंगे, because जब हम ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं तो कन्फ्यूज़न क्रिएट होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद का पद रिक्त हो तो भारत का राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर आपका है भारत का जो मुख्य न्यायाधीश होगा वो भारत के राष्ट्रपति के रूप में काम करेगा, ठीक है। तो बी सी नंबर का आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक मानचित्र में एक सेंटीमीटर इज इक्वल टू दिया है आपका, तो एक सेंटीमीटर इज इक्वल टू कितना दिया है आपका, अठारह दशमलव पाँच किलोमीटर, ठीक है। तो इसमें पूछा गया है कि बाईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर का जो डिस्टेंस है बाईस दशमलव पाँच, वो कितने किलोमीटर के बराबर होगा, एक्चुअल डिस्टेंस क्या होगा? तो इसमें अठारह दशमलव पाँच का क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आपका आएगा आंसर, तो आपका आंसर आएगा four one one point six two five. तो ये आपका ए नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक पज़ल है, ठीक है, तो इस पज़ल को सॉल्व करना है आपको। तो ये पज़ल काफ़ी आसान है और वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, तो इस पज़ल को मैं नहीं बताऊंगा, बट मैं थोड़ा समझा देता हूं आप लोगों को। इसमें आपको क्या करना है, बैंड मैं पिछले क्वेश्चनों में आपको बता चुका हूँ, काफ़ी पज़ल बता चुका हूँ इस तरीके की, तो आपको उनमें से आपको हेल्प लेना है। अगर आपने नहीं देखे हैं पिछले वीडियो तो आप जाके ज़रूर देखें, वहाँ से आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। तो आप ये जो पज़ल होते हैं, आप ये लोग ये वाली पज़ल खुद ही सॉल्व करें, बिकॉज़ वीडियो भी काफ़ी लंबा हो रहा है, ठीक है ना। तो ये सॉल्व करें, नहीं बनता है तो आप मुझे बताएं, तो मैं सारी पज़ल को एक साथ वीडियो बनाकर उनको आपको वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है पज़ल के बाद, तो उसमें एक क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है दो बहनों की आयु का अंतर आ, दो वर्ष है। तो जो आपकी जीवन है, मान लीजिए पहली बहन है जी टू का जो अंतर है वो है दो साल का। अब इसमें ध्यान से देखिए, जो फादर की एज दी हुई है वो 52 दी हुई है, इसमें बोला गया है फादर की एज से दो वर्ष कम है मदर की एज, तो मदर की कितनी हो जाएगी 50, एंड जो छोटी सिस्ट, बड़ी सिस्टर है उसकी उम्र है माता की आधी, तो मतलब जो जी टू मान लीजिए आपकी है 25, तो छोटी बहन की उम्र क्या होगी, तो दो वर्ष का अंतर है, तो आप इसमें से दो घटा देंगे तो जो आंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 23 हो जाएगा। तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको पढ़ने भर की देर है, आप अच्छे से पढ़ेंगे ना तो ये आप क्वेश्चन कर लेंगे, बिकॉज इसमें फादर की उम्र दी है और फादर से दो वर्ष कम है मदर की उम्र, एंड मदर से आधी है आपकी बड़ी बेटी की उम्र, तो 25 हो गई, एंड जो दोनों बेटियों की उम्र का अंतर कितना है, दो वर्ष है, तो दो छोटी बहन कितनी हो गई, पच्चीस माइनस दो, तो ये हो जाएगा तेईस।
ठीक है ना। तो ये आपको अच्छे से पढ़ना है, पढ़ने भर का है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से खंभे को 30 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात करो। तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी भाई? रेलगाड़ी की स्पीड आपको दी हुई है, स्पीड इज इक्वल टू होता है डी अपॉन टी, तो डी अपॉन टी होता है, तो डी अगर आपको फाइंड आउट करना है तो एस इंटू टी हो जाएगा, ठीक है ना। तो एस आपका क्या दिया हुआ है, एस आपका 60 दिया हुआ है एंड आपको टी दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है आपको 30, लेकिन आपको इसको कन्वर्ट करना है, ये कन्वर्ट होगा तो ये हो जाएगा पाँच बटा अठारह का गुणा करेंगे तो ये मीटर पर सेकंड में हो जाएगा, ठीक है। तो 60 किलोमीटर पर आवर को जब मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा साठ इंटू अठारह, पाँच बटा अठारह, ठीक है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे वो हो जाएगा साठ इंटू पाँच बटा अठारह इंटू तीस, तो ये होगा थ्री, ये होगा टेन, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टेन, तो आपका टोटल आ जाएगा फाइव हंड्रेड मीटर। ये आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2015 के अनुसार अपने क्षेत्रफल की दृष्टि से खाली स्थान में सबसे ज़्यादा वन है। तो आपको बताना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वन जो है किस स्टेट में है, तो उसका आंसर है मध्य प्रदेश। सी नंबर का ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि मध्य प्रदेश में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में पता चली Himalayan forest Himalayan forest thrush नामक पक्षियों की प्रजाति खाली स्थान को पाया गया है, तो मतलब कहाँ पाई गई है वो बताना है। तो जो ये जाति है हिमालयन फॉरेस्ट थ्रस्ट नाम की जो जनजाति पक्षियों की पाई जाती है वो पाई जाती है आपकी आ, उत्तर पूर्वी भारत में, ये उत्तर पूर्वी भारत में आपकी पाई जाती है, ठीक है ना। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, आ, इसमें क्वेश्चन नहीं आ पाया है तो इस क्वेश्चन को हम लोग नहीं सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतह से हवा में मार करने वाली आकाश मिसाइल का परीक्षण कहाँ किया गया था? तो जो आकाश आकाश जो मिसाइल है उसका परीक्षण आपका किया गया था वो किया गया था अब्दुल कलाम द्वीप पर, तो ये इसको याद रखना है, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस शतरंज चैंपियंस का नाम बताएं जिसने जिसके खिलाफ विश्वनाथन आनंद 2014 के विश्व शतरंज चैंपियन का मुकाबला हार गए थे। तो उनका नाम बताना है, उनका नाम है मैग्नस कार्लसन। तो इनका नाम काफ़ी चर्चित रहा था, तो आपको इनका नाम पता होना चाहिए, इनका नाम है मैग्नस कार्लसन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कि एक बौना ग्रह कहा जाता है, तो किसे एक बौना ग्रह कहा जाता है? इसका नाम है प्लूटो। प्लूटो इसलिए है क्योंकि ये बौना ग्रह है, इसको ग्रह की श्रेणी से अलग कर दिया गया है, इसीलिए अब ग्रहों की संख्या आठ हो चुकी है, ठीक है ना। तो आपको इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय रेलवे में जोन है, तो भारतीय रेलवे में सत्रह जोन है, ठीक है ना। लेकिन सत्रह इसमें आंसर नहीं होने के कारण इस क्वेश्चन को RRB ने रिजेक्ट कर दिया, RRB ने इसको कैंसिल कर दिया है, ठीक है ना। तो इसको सत्रह जोन है, आप याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी तथा क्यू की काम करने की क्षमता का अनुपात पाँच अनुपात सात है। एक काम को समाप्त करने के लिए उनके द्वारा लिए गए दिनों की संख्या का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो जो उनकी क्षमता का अनुपात है, क्षमता या मतलब फ्रिक्वेंसी बोल सकते हैं उनका, उसका अनुपात पाँच अनुपात सात है। तो उनके द्वारा लिए गए दिनों का अनुपात जस्ट अपोजिट हो जाता है, मतलब सात अनुपात पाँच हो जाएगा। अगर पाँच अनुपात सात दिया है तो पाँच सात अनुपात पाँच हो जाएगा जस्ट दिनों की संख्या। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जो आज का पेपर हमने सॉल्व कर लिया है, सौ क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। तो अगर आप इस वीडियो को नए हैं देखने वाले तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड हमारे जो पेपर जो हमारा वीडियो है उसको लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। एंड जो भी चीज़ आपको चाहिए जैसे स्टडी मटेरियल वगैरह आप कमेंट में लिख दें, हम आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश करेंगे। और अगर आपको इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ चाहिए तो आप ये इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, वहाँ पे आप जाके किसी भी एग्ज़ाम की जो गवर्नमेंट एग्ज़ाम है उनके पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ पे आपको नहीं मिलते हैं तो आप हमें एक कमेंट में लिख दीजिए, तो हम वहाँ पे पेपर को डाल देंगे। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।